Hi developers, so data structure with JavaScript के इस पार्ट में हम लोग बात करने वाले हैं Binary Search के बारे में। बट Binary Search दो तरीके से इंप्लीमेंट हो सकती है। एक होती है Recursive approach जो हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं इस वाले पार्ट के अंदर, एक होती है Iterative approach जो मैं आपको लास्ट वाले पार्ट में बता चुका हूँ। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, प्लेलिस्ट के अंदर आप जाके चेक कर सकते हो। पॉइंट्स की बात करें तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि Binary Search किस तरीके से काम करता है और Recursive approach क्या होती है आपको ये बताना आ, बताना पड़ेगा। सो मैं आपको ये भी डिटेल बताऊंगा और इसके साथ ये बताऊंगा कि iterative approach and recursive approach इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है। ये बेसिकली इंटरव्यू क्वेश्चन भी बनता है, सो ये भी बताना जरूरी है। उसके बाद में हम लोग हमारी Binary Search को इंप्लीमेंट करेंगे कोड के अंदर विद रिकर्जन। रिकर्जन क्या है? देखो रिकर्जन ना, Recursive approach बेसिकली रिकर्जन के अंदर ही आती है, ठीक है। और uh, उसके बाद में हम लोग यहाँ पे कुछ input buttons लेंगे, input button and text box के साथ में भी Binary Search को इंप्लीमेंट करके देखेंगे। टेक्स्ट बॉक्स के अंदर हम लोग एक वैल्यू डालेंगे, बटन के ऊपर जैसे क्लिक करेंगे तो वो वैल्यू एरे के अंदर सर्च होगी और हमें हमारा रिजल्ट मिलेगा Binary Search के हिसाब से। ऑल राइट, मैं आपको दो प्लेलिस्ट के लिंक आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, मैं आपको रिकमेंड करूंगा, ये आपके नॉलेज भी बढ़ाएंगी और आपके जॉब के अंदर भी हेल्प करेंगे, आपके इंटरव्यूज वगैरह क्रैक करने के अंदर। एक तो है data structure with algorithm, यहाँ पे 25 वीडियोस ऑलरेडी आ चुकी हैं और भी बहुत सारी वीडियोस आने वाली हैं। उसके अलावा एक और है Advance JavaScript in Hindi, यहाँ पे मैं ऑलरेडी 18 वीडियोस बना चुका हूँ और भी बहुत सारी वीडियो बनाऊंगा। यहाँ पे हर एक टॉपिक को मैं पकड़ के डिटेल में समझाता हूँ विद लाइव एग्जाम्पल कि आप उस टॉपिक को कहाँ पे यूज कर सकते हो। इंटरव्यू क्वेश्चन भी यहाँ पे कवर होते हैं। सो दोनों प्लेलिस्ट काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आप देख सकते हो। और इस वाले पार्ट के अंदर मैं आपको बताता हूँ, जैसे मैंने आपको Iterative approach के बारे में बताया तो ये वाला पार्ट आप देख सकते हो, पार्ट नंबर 22। यहाँ पे जो binary search in JavaScript iterative approach यहाँ पे मैंने यूज कर रखी है और रिकर्जन मैंने यहाँ पे आपको बता रखी है। रिकर्जन वाला पार्ट बिल्कुल देखना पड़ेगा आपको। अगर वैसे मैं आपको बेसिक चीजें बता दूंगा रिकर्जन के बारे में, बट फिर भी अगर आपको डिटेल में देखना है, because यहाँ पे जो हम लोग Recursive approach यूज करते हैं ना उसमें रिकर्जन यूज होता है। अगर आपको रिकर्जन अभी तक अच्छे से नहीं आता तो मैं आपको सजेशन दूंगा ना कि आप लोग यहाँ से आ, मैं आपको ये दिखाता हूँ, ये देखो ये वाली 19, ये हमारी टेंथ वीडियो है, 19 मिनट की है, आप ये वाली देख लेना, आपको काफ़ी कुछ पता चल जाएगा रिकर्जन के बारे में और ये काफ़ी रहेगी, राइट। अब हम लोग क्या करते हैं, बाकी सारी चीज़ें बंद कर देते हैं और बात करते हैं कि Binary Search काम किस तरीके से करता है। मान लो कि मेरे पास एक एरे है, ठीक है, और इस एरे में कुछ वैल्यूज हैं, let's say 10, 12, 19, 33, 51, 68, 72 and 100, ये वैल्यू है। अब मुझे ये तो एक हमने एक लिमिटेड वैल्यू दी है, इसकी जगह पे हमारे पास हज़ारों लाखों वैल्यूज़ भी हो सकती हैं एक एरे के अंदर, कोई प्रॉब्लम नहीं है जब भी हम लोग data structure के अंदर रियल प्रोजेक्ट में काम करेंगे। और आपको यहाँ पे बोला जाए कि रैंडम एलिमेंट सर्च करने के लिए, मान लीजिए कि आपको बोल दिया जाए कि आप 72 सर्च करके दिखाओगे इसके अंदर है कि नहीं है, 73 भी सर्च करने को बोल सकते हैं, तो वो तो होगा ही नहीं, तो ऑब्वियसली हमें बताना पड़ेगा कि वो एग्जिस्ट नहीं करता। सर्च बेसिकली आप चाहो तो वो भी कर सकते हो, बट यहाँ पे हम लोग मान के चलते हैं 72 वाला एग्जाम्पल कि 72 हमें सर्च करना है, वो किस तरीके से करेंगे।
एक लीनियर सर्च होती है, लीनियर सर्च में क्या करते हैं, एक एक एलिमेंट को चेक करते हैं कि पहले 72 को फर्स्ट के साथ मैच करेंगे, फिर सेकंड, फिर थर्ड, फिर फोर्थ एंड सो ऑन। जब हमारा एलिमेंट मिल जाएगा तो हम लोग रिटर्न कर देंगे इस पोजीशन के ऊपर आपको एलिमेंट मिल गया। वो बहुत सिंपल तरीका होता है, बट वो हर एक किसी हर किसी केस के अंदर बहुत अच्छा नहीं रहता, because performance उसकी बहुत अच्छी नहीं रहती। सो, हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं Binary Search के बारे में। Binary Search किस तरीके से काम करता है, ये ना एक तो मिड पॉइंट निकालता है, यहाँ पे नीचे लिख देता हूँ मिड पॉइंट। सबसे पहले एक आपके जो डाटा इनपुट्स होंगे ना उनका मिड पॉइंट निकालेगा। One two three four five six seven eight, eight element यहाँ पे अभी दिख गए आपको, ठीक है। अब यहाँ पे ना वन टू थ्री फोर इसको या फिर इसको, इन दोनों में से मैं यहाँ पे येलो पेन से कर देता हूँ, या तो इस वाले पार्ट को या फिर आप इस वाले पार्ट को, इन दोनों में से एक को मिड पॉइंट मान के चल लेते हो। और मान लो कि आपके पास यहाँ पे तीन चार पाँच छः सात आठ सात ही वैल्यू होती तो यहाँ पे आप डेफिनेटली थर्टी थ्री को मिड पॉइंट मान सकते थे, उसमें कोई प्रॉब्लम थी नहीं, ठीक है। बट अब अगर हमारे पास एक ओड वैल्यू होती है ना इनपुट्स की, यानी कि एरे के अंदर एलिमेंट्स की, तो मिड पॉइंट निकालना ज़्यादा इजी रहता है। ऐसा क्यों? Because हमारे पास मान लो कि सात एलिमेंट है, तीन इधर रह जाएंगे, तीन इधर रह जाएंगे और बीच वाला एलिमेंट हमें मिल जाएगा। अगर नौ एलिमेंट है तो चार इधर चार इधर हमें बीच वाला एलिमेंट मिल जाएगा। ग्यारह है तो पांच इधर पांच इधर, बीच वाला एलिमेंट हमें मिल जाएगा। बट अगर हमारे पास एलिमेंट चार हैं, छह हैं, यानी कि इवन नंबर है, तो आप लोग जो बीच वाले दो होते हैं ना उन दोनों में से कोई भी एक मिडिल पॉइंट मान सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है उसके अंदर, ठीक है। हम भी हम लोग इसी तरीके से काम करेंगे। कैसे आप मिडिल पॉइंट निकाल सकते हो ये भी मैं आपको बता दूंगा, उसकी भी आपको टेंशन लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। बट आप समझो, एक मिडिल पॉइंट मान लेते हैं। मिडिल पॉइंट मान के हम लोग ये देखते हैं कि जो हमारा एलिमेंट हमें सर्च करना है 72, ये क्या मिडिल पॉइंट। अच्छा, अभी के लिए हमें एक मिडिल पॉइंट लेना है यहाँ पे, ठीक है। मैं बाकी सारी चीजें हटा के मैं मिडिल पॉइंट मान रहा हूं अभी के लिए इसको 33 को मिडिल पॉइंट मान लेता हूं, ठीक है। अब मैं सबसे पहले ये चेक करूंगा जो मेरा मुझे एलिमेंट सर्च करना है क्या वो मिडिल पॉइंट से मैच करता है कि नहीं करता है। अगर वो मैच कर गया, मान लो कि 33 जो था ये वाला मिडिल पॉइंट था, 33 नहीं लिखता हूं, मिडिल पॉइंट लिख देता हूं, mid point equal equal equal, मैं यहां पर लिख देता हूं फाइंड वाली वैल्यू फाइंड। अगर ये इससे मैच कर गया तो तो हमारी टेंशन ही खत्म हो गई पहली बार के अंदर ही, ठीक है, कि हमारा एलिमेंट तो मिल चुका है और मैं आगे सर्च करना लिए हम लोग तभी के तभी जो हमारी एल्गोरिथम है उसको स्टॉप कर देंगे। बट इसके चांसेस बहुत ही कम है because बहुत सारे एलिमेंट होते हैं और जो हमारा मिडिल पॉइंट हो वही एलिमेंट निकले तो कोई जरूरी नहीं होता। बट उसके बाद हम लोग करते क्या है, हम लोग ये चेक करते हैं अगर ये मैच नहीं हुआ हमारा तो जो हमारा मिडिल पॉइंट है ये वाला, क्या ये छोटा है हमारे मिडिल पॉइंट से जो हमें सर्च करना है, क्या ये छोटा है? मान लो कि ये होता ट्वेल्व तो इससे छोटा होता, अब ये क्या है, इससे बड़ा है सेवेंटी टू है। अगर हमारा ये जो हमें सर्च करने वाला एलिमेंट है ये मिडिल पॉइंट से छोटा होता तो हम लोग इधर सर्च करते, इधर सर्च करते हैं ऑब्वियसली। और अगर हमारा ये बड़ा है जैसे कि अभी है, इस केस में हम लोग आगे वाले एलिमेंट में सर्च कर लेते हैं, तो हमारे आधे एलिमेंट तो वैसे ही फिल्टर हो गए, ठीक है। आधे अगर मान लो 72 सर्च करना है तो मैं इधर वाले जो वैल्यूज हैं तो हमें सर्च करनी नहीं है, आप मेरे माउस को फॉलो कर सकते हो, ये तो हमें सर्च करनी है, बस इधर वाली सर्च करनी है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम अभी क्या करते हैं, इसके बाद में हमारे पास क्या एरे बच गया, यहाँ पे रेड पेन ले लेता हूँ मैं फिर से, यहाँ पे अब यहाँ पे मिल गया मुझे 51, 68, 72 एंड 100, ये बच गया। पहले वाला तो हमारा खत्म हो गया। इसके अंदर फिर से मैं एक मिडिल पॉइंट लेके चलूंगा, या तो ये वाला लेके चलूंगा या फिर ये वाला लेके चलूंगा। अब मैं क्या करता हूं, मिडिल पॉइंट में चल लेके चल लेता हूं इसको, ठीक है, क्योंकि चार है, या तो आपको सेकंड वाला फिर थर्ड वाला मिडिल पॉइंट लेके चलना पड़ेगा, ये वाला। मैं फिर से वही चीज चेक करूंगा कि क्या ये न्यू एरे नहीं बनेगा, बस इसी के अंदर हम लोग सर्च करते रहेंगे कि ये वाले एलिमेंट को छोड़ देंगे सर्चिंग के लिए, हम लोग ये वाला देख लेंगे, ठीक है, इसी एरे के अंदर। सो, कैसे करना है वो don't worry, मैं आपको बताऊंगा, बट अभी के लिए थ्योरी के हिसाब से समझ लो कि कर, इसके पीछे लॉजिक क्या है, किस तरीके से काम करती है। तो 78 में चेक करूंगा क्या ये मेरा मिडिल पॉइंट है, ये तो नहीं है, ये तो इससे ज्यादा है। अगर छोटा होता तो मैं इस साइड में सर्च करता, ठीक है, फिर से येलो वाला पेन ले लेता हूं, मैं इस साइड में सर्च करता, बट ये छोटा नहीं है, ये तो बड़ा है, इधर सर्च करना पड़ेगा मुझे, तो मैं इधर जाऊंगा। तो अब इधर जाऊंगा तो क्या करना पड़ेगा, ये और ये तो मुझे सर्च नहीं करने, अब मुझे ये दोनों के अंदर सर्च करना है, ठीक है। अब मैं थोड़ा और नीचे आता हूं, ठीक है, एंड नीचे आके मैं क्या करूंगा, यहां पे फिर से एक एरे बना लेता हूं जस्ट आपके डेमोन्स्ट्रेशन के लिए। यहाँ पे ये एरे बच गया हमारे पास। अब इसे मुझे फाइंड क्या करना था, 72, इसके अंदर से मुझे मिडिल पॉइंट मानना चलेगा। अब मैं मिडिल पॉइंट मान के चल लेता हूं इसको, और ये मिडिल पॉइंट के साथ में मैच हो गया, ठीक है। मिडिल पॉइंट हमारा कितना है यहाँ पे, दो ही एलिमेंट है तो 72, और जो हमें एलिमेंट फाइंड करना है वो कितना है 72। इस तरीके से हमारी वैल्यूज मैच हो जाती हैं। जब तक हमारा मिडल पॉइंट हमारे फाइंडिंग वैल्यू के इक्वल नहीं आ जाता, हम लोग शॉर्ट कर करके एरे को कम कर करके कर करके मिडल पॉइंट पे ले आते हैं और इस तरीके से हम लोग उसको सर्च करते हैं, ठीक है। आपको एक बार फिर से जल्दी से बता देता हूं कि किस तरीके से काम करते हैं, मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये समझ में नहीं आया ना तो प्रॉब्लम है, आपको ये वाला पार्ट दोबारा देखना चाहिए वीडियो को बैक करके, क्योंकि अदरवाइज अगर ये वाला पार्ट समझ में नहीं आया तो होगा क्या कि आपको जो कोड लिखेंगे ना वो बिल्कुल भी समझ में नहीं आने वाला, ठीक है। कोई जरूरी नहीं है कि हर किसी को पहली बार में समझ में आ जाए, मुझे भी बहुत लेट समझ में आता था शुरू शुरू के अंदर, तो मैं भी दो तीन बार देखता था चीज़ों को, ठीक है, चाहे बुक से पढ़ता था, चाहे वीडियो से पढ़ता था, चाहे मैं डॉक्यूमेंटेशन से पढ़ता था, बट मुझे चीज़ें रिपीट करनी पड़ जाती थी बहुत बार। सो मैं एक बार एक बार के लिए फिर से दिखा देता हूँ। यहाँ पे है दस, बीस, तीस, सिंपल सा लेता हूँ, चालीस, पचास, साठ। इसके अंदर सबसे पहले मिडिल पॉइंट लूंगा, मिडिल पॉइंट मैंने ले लिया थर्टी, लेट से कि मुझे सर्च करना है यहाँ पे फिफ्टी, या फिर 60, कोई भी आप मान सक, मान सकते हो 50। क्या मिडिल पॉइंट के इक्वल है? अगर नहीं है मिडिल पॉइंट के इक्वल तो मैं ये देखना है कि ये जो एलिमेंट है मिडिल पॉइंट से छोटा है कि बड़ा है। अगर मिडिल पॉइंट से बड़ा है तो मैं इधर सर्च करना शुरू करूंगा, अगर मैं इधर, इधर सर्च करना शुरू करूंगा। ये बड़ा है तो मैं इधर इन तीन एलिमेंट में सर्च करूंगा। इन तीन एलिमेंट के अंदर, इन तीन एलिमेंट के अंदर मैं यहाँ पे एक और पेन लेता हूँ, फिर फिर से मिडिल पॉइंट सर्च, सर्च करूंगा। मिडिल पॉइंट क्या बन गया मेरे यहाँ पे, सीधा 40, 50 और 60 में से क्या आ गया मेरा मिडिल पॉइंट, डायरेक्टली 50 आ गया। और 50 हो गया तो मेरा मिडिल पॉइंट 50, ये हमारा मिडिल पॉइंट है, मिड पॉइंट 50 एंड फाइंडिंग एलिमेंट है वो भी हमारा कितना है 50, दोनों मैच हो गए 50 और 50, और इस तरीके से हमारा एलिमेंट मिल गया कि जो फाइंडिंग था वो हमारे मिडिल पॉइंट के ऊपर आके मिल गया। अगर 40 होता तो फिर मैं अगर 50 को मिडिल पॉइंट मान के चलता और ये चेक करता कि जो फाइंडिंग एलिमेंट है वो छोटा है या बड़ा है मिडिल पॉइंट से, तो मिडिल पॉइंट तो हमारा ये था, सर्च करना होता हमें 40, तो मैं फिर इधर, इधर इस साइड जाता, इस साइड सर्च करता, और जब हमारे पास एक ही एलिमेंट आ जाता तो डायरेक्टली यही मेरा मिडिल पॉइंट बन जाता। ठीक है, आगे कहानी समझ में। अब हम लोग अच्छा एक चीज और मैं आपको बता देता हूं, ये वाला पार्ट मैंने लास्ट वाले पार्ट में बताया था, Binary search only sorted array पे काम करता है। सॉर्टेड एरे मतलब कि सबसे पहले छोटा एलिमेंट, फिर उसके बाद बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा। अदरवाइज क्योंकि हमें यहाँ पे कंपैरिजन करना होता है, वैल्यूज छोटी बड़ी चेक करनी होती हैं। अगर वैल्यू सॉर्टेड नहीं है, जैसे कि पहले 10 है, फिर 50 है, फिर 3 है, फिर 5 है, फिर 20 है, फिर 100 है, फिर 6 है, इस तरीके से, उस केस के अंदर हमारा Binary Search काम नहीं करेगा। अगर तब भी आपको Binary Search करना है, पहले आपको सॉर्टेड करना पड़ेगा, चाहे असेंडिंग ऑर्डर में करो चाहे डिसेंडिंग ऑर्डर में करो, चाहे बड़े से छोटा करो या फिर छोटे से बड़ा, किसी भी साइड करो, बट आपको पहले एरे को शॉर्ट करना पड़ेगा, तभी काम करेगा वो। ऑल राइट, चीजें समझ में आ गई? ओके, अब हम लोग उसको इंप्लीमेंट करके देखते हैं। अच्छा एक चीज और है, वीडियो के लास्ट में एक अनाउंसमेंट करने वाला हूँ, एक नहीं बल्कि दो हैं, अगर मैं ना बोला तो कभी कभी भूल जाता हूँ, क्योंकि जस्ट वीडियो खत्म खत्म होती है ना तो काफ़ी टाइम हो जाता है रिकॉर्डिंग करते हुए, तो पंद्रह पंद्रह बीस बीस मिनट हो जाती है, तो गर्मी आ जाती है, तो क्या करता हूँ कि बस फटाफट से वीडियो खत्म करने की कोशिश करता हूँ, बट स्टिल मैं कोशिश करूँगा कि मैं भूलूँ ना हो और आपको अनाउंसमेंट पूरी बताऊँ। सो हम लोग क्या करते हैं अभी के लिए, अच्छा हाँ एक चीज़ तो इंपॉर्टेंट इसके अंदर मैं बताना भूल गया यार, ये तो हमने चीज़ देख ली, ठीक है, कि Binary Search किस तरीके से काम करता है, बट Recursive approach क्या होती है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ Recursive approach, एक होती है Iterative Approach, ठीक है। Recursive के अंदर क्या करते हैं हम लोग, जो चीज़ सर्च करते हैं ना, हम लोग एक लूप बनाते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे बना दिया Recursive Binary Search, इस नाम से मैंने एक फंक्शन बना दिया, ठीक है, और ये फंक्शन मेरा क्या करेगा, इस तरीके से यहाँ पे मैं इसके अंदर कुछ कंडीशंस लगाऊंगा। कंडीशन क्या होंगी यही चेक करूंगा कि पहले तो मैं मिडिल पॉइंट मैच करने की कोशिश करूंगा, अगर मिडिल पॉइंट मैच नहीं हुआ फाइंडिंग एलिमेंट अगर छोटा है मेरा, ठीक है, तो मैं जो फर्स्ट वाला पार्ट है उसके अंदर सर्च करूंगा, अगर बड़ा है तो सेकंड वाला पार्ट है उसके अंदर सर्च करूंगा, और ये तब तक जो हमारा Recursive Binary Search वाला फंक्शन है ना, ये कंडीशनली कॉल होता रहेगा हमारा, और जैसे हमारी कंडीशन मैच हो जाएंगी ये Recursive approach हमारी बंद हो जाएगी, ठीक है। बट इसके अंदर हम लोग रिकर्जन यूज करते हैं, मेन पॉइंट ये है। कैसे करते हैं अब आपको पता चलेगा। सो, सबसे पहले मैं क्या करता हूं यहाँ पे आ, एक एरे ले लेता हूं, ठीक है। यहाँ पे मैं एरे में लेता हूं लेट डेटा, ठीक है, और इसके अंदर मैं यहाँ पे ले लेता हूँ लेट से ten, fifteen, eighteen, thirty four and उसके बाद में सिक्सटी सेवन। अभी के लिए छोटा सा बस पांच ही एलिमेंट लेके चलते हैं, बाद में हम लोग और एलिमेंट भी ले लेंगे, बट अभी के लिए इतने एलिमेंट लेके चलते हैं, ठीक है, ताकि आपको थोड़ा समझाने में भी ईजी रहे आफ्टर that, और आपको समझने में भी ईजी रहेगा इससे, ठीक है। मैं एक स्टार्ट पॉइंट लेता हूँ, स्टार्ट स्टार्ट के अंदर मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, स्टार्ट मेरा कहाँ से होगा, जीरो से स्टार्ट होगा, because array हमेशा जीरो से स्टार्ट होता है। लेट एंड, एंड हमारा कितना होगा, डेटा डॉट लेंथ। बट जैसे आपको पता है कि हमारा एरे जीरो से स्टार्ट होता है तो उसका एंड पॉइंट होता है वो भी माइनस वन ही होता है हमेशा, ठीक है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। अब मान लो हमें इसके अंदर से सर्च क्या करना है, हमें मान लो इसके अंदर फाइंड करना है थर्टी फोर आइटम, और मुझे उसकी पोजीशन लेके आनी है कि उसकी करंट पोजीशन है क्या, तो मैं यहाँ पे लूंगा लेट पोजीशन। यार ये स्पेलिंग फिर गलत कर दी मैंने, क्या रह गया अब, हाँ ठीक है, पोजीशन अभी के लिए अनडिफाइंड है। पोजीशन के अंदर हम लोग वो पोजीशन निकालेंगे जो हमारा मैच करेगा। जैसे कि अभी तो छोटा सा एरे है, हम लोग डायरेक्टली भी काउंट कर सकते हैं, बड़े एरे में तो नहीं कर पाएंगे। जीरो वन टू थ्री, हमें थर्टी फोर मैच करना है तो हमारी थर्ड पोजीशन के ऊपर हमें मिलना चाहिए ये वाला एलिमेंट जब हम लोग चेक करेंगे तो, ठीक है। सो उसके बाद मैं यहाँ पे एक फंक्शन बनाता हूँ, इस फंक्शन का मैं यहाँ पे नाम लिखूंगा फंक्शन Recursive Binary, ठीक है, एंड इसको मैं यहाँ पे कॉल करता हूँ। सबसे पहले मैं इसको बाहर से कॉल करना पड़ेगा, राइट। सो मैं यहाँ पे लिखता हूँ Recursive Binary, इसके अंदर हमें तीन एलिमेंट पास करने पड़ेंगे। पहला हमारा डेटा, मैंने यहाँ पे डेटा पास कर दिया, उसके बाद में हमारा स्टार्ट पॉइंट, और थर्ड वन होगा हमारा एंड पॉइंट, ठीक है। और ये तीनों की तीनों चीजें हम लोगों ने फाइंड कर रखी है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। एंड लास्ट में मैं यहाँ पे कंसोल डॉट वॉर्न, लास्ट में यहाँ पे किसको पोजीशन को प्रिंट भी करवा देता हूँ। पोजीशन अभी अकेले हमारे, जैसे आप लोग इसको प्रिंट करने की कोशिश करोगे अभी के लिए अनडिफाइंड आएगी, अनडिफाइंड मिल गई, दैट इज ओके। अब मुझे यहाँ पे इसके अंदर से Recursive, Recursive क्या होता है, फंक्शन के अंदर से फंक्शन कॉल कर देना। इस तरीके से इसको फंक्शन को इस फंक्शन के अंदर से कॉल कर दूंगा, बट वो ठीक है। बट अभी हमें यहाँ पे कुछ चीजें करनी पड़ेंगी। सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया मिडिल पॉइंट फाइंड करना है। मिडिल पॉइंट फाइंड करने का एक सबसे सिंपल तरीका होता है javascript के अंदर मैथ डॉट फ्लोर, ये फंक्शन यूज करो, ये हमेशा मिडिल पॉइंट निकाल के देगा। टेन को दो से डिवाइड कर दो, आप बोलोगे पांच आ गए, ठीक है। तो आप बोलोगे यार ये कौन सी बड़ी बात है, अगर मैं टेन को वैसे भी दो से डिवाइड करूंगा ना तो भी पांच ही आने वाला है। You are right, but अगर आप लोग इलेवन को दो से डिवाइड करोगे तो क्या, इलेवन को दो से डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, फाइव पॉइंट फाइव। अब ये तो मिडिल पॉइंट हमारा बन नहीं सकता, बट मैथ डॉट फ्लोर है ना, ये बहुत स्मार्ट होता है। अगर आप इलेवन को भी दो से डिवाइड करोगे ना तो भी पांच देगा। जो पॉइंट फाइव वाली वैल्यू होती है ना, पॉइंट के बाद वाली वैल्यू, उसको रिमूव कर देता है। इसके अंदर देखो अगर आप लोग आठ को दो से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, चार। बट अगर आप नौ को दो से डिवाइड करोगे तो भी चार ही देगा, पॉइंट के बाद वाली वैल्यू को ये रिमूव कर देता है, ठीक है। सो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जो हमारा मिडल है ना उसको भी इसी तरीके से फाइंड करेंगे, मैथ डॉट फ्लोर, ठीक है। इसके अंदर जो हमने यहाँ पे तीन वैल्यूज पास करी थी वो भी हम लोग गेट कर देते हैं। सबसे पहले आइटम, ठीक है, उसके बाद में यहाँ पे लिख देता हूँ स्टार्ट, एस से स्टार्ट एंड ई से एंड, ठीक है, समझ में आ जाएगा ना आपको, एस से स्टार्ट ई से एंड, आ, या फिर पूरा ही लिख देता हूँ, ठीक है यार पूरा लिख देता हूँ, स्टार्ट एंड एंड। ये मैं एस एंड क्यों लिखना चाहता था ना, क्योंकि आप लोग ये ना कंफ्यूज कर लो कि ये जब हम लोग इसके अंदर स्टार्ट एंड एंड लिखेंगे, आप ये ना समझ लो कि यार ये डायरेक्टली यहाँ से आ रहे हैं। जो भी इस फंक्शन के अंदर यूज होगा ना वो डायरेक्टली इन पैरामीटर से आ रहा होगा, बिकॉज ये फंक्शन हमने यहाँ पे कॉल करा इसको और हमने यहाँ पे data start and end pass करा, तो यही मिलेगा इसके अंदर, ठीक है। ये आपको चीज ध्यान रखनी है। इसको मैं डाटा में ही कन्वर्ट कर देता हूँ, ठीक है। ये डायरेक्टली यहाँ से नहीं आ रहा, आपको ध्यान रखना है, ये डायरेक्टली हमें पैरामीटर के अंदर से मिल रहा है, कहीं कंफ्यूज हो जाओ आप। तो इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, स्टार्ट प्लस एंड दोनों को दो से डिवाइड कर देता हूँ, ठीक है। चाहता तो मैं डाटा डॉट लेंथ को भी डिवाइड कर सकता था, बट स्टार्ट एंड एंड है ना, ये चेंज होंगे, आपको बताऊंगा कैसे चेंज होंगे बीच बीच में, तो आपको ये चीज ध्यान रखनी है, ठीक है। ओके, सो मैंने यहाँ पे क्या करा, इसको मिडिल पॉइंट मैंने निकाल लिया। अगर अभी आपको एक बार के लिए मिडिल पॉइंट चेक करना है क्या है, तो आप चेक कर सकते हो। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ मिड। अभी इसके अंदर हमने रिकर्जन लगाया नहीं, क्या होना चाहिए आपके हिसाब से, एक बार के लिए वीडियो को पॉज करके आप लोग सोचना कि क्या होना चाहिए। यहाँ पे एक दो तीन चार पांच एलिमेंट है मेरे हिसाब से। देखो जैसा मैंने आपको बताया, अगर पांच एलिमेंट तो हमारा मिडिल पॉइंट आना चाहिए अठारह, बट अगर आप पांच को दो से डिवाइड करोगे तो क्या होगा, टू पॉइंट फाइव आएगा। बट टू पॉइंट फाइव तो हम लोग मिडिल पॉइंट मान नहीं सकते, तो क्या करेगा ये मिडिल पॉइंट निकाल के देगा हमें टू।
ठीक है, कैसे मैं आपको बताता हूँ, एक दो तीन चार, वन टू थ्री फोर। ठीक है, पहली बात तो हमारा जीरो से एलिमेंट स्टार्ट होता है, तो यहाँ पे इसने क्या करा था, स्टार्ट कितना है हमारा जीरो और एंड कितना है हमारा जीरो वन टू थ्री फोर। तो इसने हमारी वैल्यूज कितनी निकाली हैं, जीरो प्लस फोर कितना हुआ फोर, और फोर डिवाइड बाई टू यानी कि टू। तो हमारा मिडिल पॉइंट हमारा क्या होने वाला है यहाँ पे टू। एक बार के लिए चेक कर लेते हैं हम लोग कंसोल के ऊपर, यहाँ पे उप्स, यहाँ पे map dot floor is not function, oh sorry actually यहाँ पे मैप नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा मैथ, मैथ डॉट फ्लोर। वापस आते हैं और यहाँ पे हम लोग क्या मिल गया, हमें मिडिल पॉइंट मिल गया टू। अब टू कौन सा है इसके अंदर से मिडिल पॉइंट आपको ध्यान रखना है जीरो वन टू। अगर आपको चेक करना है कि हमारा एक्चुअल मिडिल पॉइंट यहाँ पे क्या बना है तो आप लोग इस तरीके से चेक कर सकते हो, डेटा एंड ये। अब देखना क्या आएगा यहाँ पे मिडिल पॉइंट अट्ठारह, ठीक है, because zero one two. ये आपको समझ में आ गया। ये आपको हर बार आ, करके मैं दिखा दूंगा बाद में लूप, बट अभी के लिए हम लोग ये देखते हैं मिडिल पॉइंट। सो अब देखो पहले हमारी कंडीशन क्या थी, जैसा मैंने आपको बताया था, मैंने सबसे पहले आपको ये बताया था कि अगर हमारा मिडिल पॉइंट फाइंड के बिल्कुल डायरेक्टली इक्वल मिल गया तो हम लोग क्या कर सकते हैं, तब हमारे फंक्शन को वहीं पे स्टॉप कर सकते हैं और बोल सकते हैं कि भैया सब कुछ मिल गया, ठीक है, तो बस हमारी यहीं पे जो सर्चिंग है वो खत्म कर दो। सो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, डेटा का जो मिड पॉइंट था, ठीक है, ये कितना है हमारा अभी के लिए, जैसे इसने बताया, और आप देखोगे यहाँ पे अट्ठारह, ठीक है, वो वैसे तो मैच करता नहीं है, बट हम लोग क्योंकि हमें पता नहीं क्या क्या वैल्यूज आ सकती हैं आगे पीछे, तो हम लोग यहाँ पे मैच करने की, यहाँ पे बताने की कोशिश करेंगे। अगर ये फाइंड से, यहाँ पे हमने लिखा है ना फाइंड, यहाँ पे हमें फाइंड करना है, लेट कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है, फाइंड से मैच हो रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे रिटर्न फॉल्स, यहीं पे रिटर्न कर दो एंड रिटर्न फॉल्स कर दो, रिटर्न ट्रू कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ट्रू कर देता हूँ, अदरवाइज आप बोलोगे यार ये फॉल्स क्यों कर दिया, ठीक है, because कोई फर्क नहीं पड़ता, बस हमारा फंक्शन यहाँ से रिटर्न हो जाता है, उसके बाद में उसका एग्जीक्यूशन बंद हो जाता है, चाहे रिटर्न फॉल्स कर दो चाहे ट्रू कर दो, इससे मैं इसके ट्रू फॉल्स से मैं कुछ लेना देना है नहीं बहुत ज़्यादा। ओके, सो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, पोजीशन, जो हमारी पोजीशन है ना उसके अंदर मैं डाल दूंगा मिड कि कौन सी पोजीशन के ऊपर हमें ये चीज मिली है, हमें ये पता होना चाहिए ना। थर्टी फोर ढूंढा, अब कहाँ पे मिला, जीरो वन टू थ्री पोजीशन के ऊपर मिला, तो इसको पता भी तो होना चाहिए कि थर्ड पोजीशन के ऊपर मिला है, ठीक है, इस तरीके से। ओके, अब सेकंड केस मैंने आपको क्या बताया था, एल्स if, अगर अगर जो मेरा फाइंड वाला एलिमेंट है ये मिड पॉइंट से आ, बड़ा है, ठीक है, ये हमारे मिड पॉइंट से बड़ा है, तो हमें क्या करना है, आगे की तरफ सर्च करना है, राइट। जैसे कि हमारा मिड पॉइंट अभी 18 है, 34 इससे बड़ा है, तो हमें आगे की तरफ सर्च करना चाहिए, राइट। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, अब एक कंडीशन लगाऊंगा, इफ अगर मेरे डेटा का मिड पॉइंट यानी कि जो 18, अभी की अभी वाले केस में 18, अगर वो छोटा है फाइंड से, ठीक है, मिड पॉइंट तो हमारा छोटा ना, फाइंड हमारा बड़ा है, ठीक है, अगर ये बड़ा है तो आपको ये रिकर्जन फिर से कॉल करना है, ये वाला फंक्शन फिर से कॉल करना है। लेकिन इस केस में जैसे मैंने आपको बताया था कि यहां से आगे तक का सर्च करेंगे, क्यों? क्योंकि 18 से तो वो ऑलरेडी बड़ा है, यहां पे मैंने चेक कर लिया ना, मैच कर लिया, इससे बड़ा है। तो इसके अंदर हम लोग क्या करने वाले हैं, हमारा डाटा, भैया हमारा जो डाटा है वो पूरा का पूरा पास करो, ओके, प्लस उसके बाद में सेकंड क्या चीज आती है, स्टार्ट। बट हमारा स्टार्ट यहाँ पे क्या बनेगा, मिड प्लस वन। मिड कितना है हमारा यहाँ पे 18, 18 से प्लस वन वाली वैल्यू ये हमारी, और उसके आगे वाली चीजें हम लोग सर्च करेंगे, कोमा, ठीक है, इसके बाद में कोमा आ गया और बाद में एंड। एंड हमारा कितना है यहाँ पे आप देख सकते हो, जो लास्ट एलिमेंट होता है हमारा ये, कि भैया ठीक है 18 के बाद और लास्ट तक सारे के सारे एलिमेंट सर्च कर लो, ठीक है। अब ये कंडीशन भी बन गई। अब मान लो कि ये जो फाइंड है ना ये होता 10, तो ये 18 से छोटा होता था, हो सकता था, तो इधर हमें सर्च करना पड़ता, उसके लिए भी तो हमें कंडीशन लगानी पड़ेगी ना, उसके लिए हम लोग यहाँ पे कंडीशन लगा देंगे। जैसे हम लोग यहाँ पे कंडीशन लगाएंगे, इसके अंदर अभी क्या करना पड़ेगा, देखो आगे तो हमें सर्च करना नहीं है, पीछे सर्च करना है, तो हमारा स्टार्ट कहाँ से होगा, जीरो से। स्टार्ट हमारा पहले जीरो है, तो यहाँ पे कर देता हूँ स्टार्ट, ठीक है। बट एंड कहाँ पे हो जाना चाहिए, मिडल से एक पहले, क्योंकि मिडल तक तो हम लोग ऑलरेडी चेक कर चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिखूंगा mid minus one and that's it, ठीक है, ये काफी रहेगा, because जैसे जैसे इसने सर्च करा मिडल के बाद में, मान लो कि पहले वाले केस में आया इधर, ठीक है, इसके आगे सर्च कर लेगा, और अगर छोटा है एलिमेंट तो हमारा इधर सर्च कर लेगा। उसके बाद में अगर एरे को और ब्रेक करने की जरूरत हुई तो मिडिल पॉइंट के हिसाब से वो ब्रेक करता रहेगा, because जब हम लोग स्टार्ट करते हैं एंड एंड करते हैं, स्टार्ट की वैल्यू हमेशा इस केस में स्टार्ट की वैल्यू बढ़ती रहेगी, इस केस में हमारी एंड की वैल्यू बढ़ती रहेगी, और स्टार्ट एंड स्टॉप हमारे हमेशा बढ़ते रहेंगे, ठीक है। और मैं आपको उसके साथ भी समझाऊंगा, क्या कहते हैं, डिबगर के साथ में, बट अभी के लिए देखो कि क्या बनता है। यहाँ पे हम लोग आए, हमारे पास यहाँ पे क्या आ गया, जीरो। इसमें कुछ गड़बड़ है क्या, देख लेते हैं, इसे गड़बड़ होनी तो नहीं चाहिए। ट्वेंटी थ्री लाइन के ऊपर हुआ, जीरो दिया इसको, इसको जीरो तो नहीं देना चाहिए था।
सॉरी, अच्छा मैंने यहाँ पे फाइंडिंग क्या था, दस का रखा है, सॉरी बिकॉज ये तो जीरो पोजीशन के ऊपर ही सही कह रहा है। थर्टी फोर सर्च फाइंड करना है मुझे, इसको सर्च करने की कोशिश करता हूँ। अब मैं यहाँ पे आता हूँ एंड इसने क्या निकाल के दिया मुझे, थर्ड पॉइंट, ठीक है। अब हम लोग और सर्च कुछ करके देख लेते हैं। मैं यहाँ पे कुछ इसकी वैल्यूज बढ़ा लेता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पे कर दी सेवेंटी और यहाँ पे कर दी मैंने एट्टी नाइन, और मैं अब किसको सर्च करना चाहता हूँ, मान लो कि मैं अब सेवेंटी को सर्च करना चाहता हूँ, तो कौन सी पोजीशन के ऊपर है, zero one two three four five, तो इसको फाइव प्रिंट करना चाहिए। Let's see, and here we are getting five. All right, perfectly हमारा Recursive Binary Search रेडी हो गया। अब अगर Step By Step चलने की कोशिश करें यहां से तो कैसे काम करेगा, मैं यहां पे लगा देता हूं। अच्छा पहले ना एलिमेंट कम करता हूं यार, यार चलने दूं इसको, ठीक है मैं चलने देता हूं इतने भी, थोड़ा सा टाइम लगेगा बट दैट इज ओके. मैं यहाँ पे इसको रिफ्रेश करता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूंगा, हमारा कोड यहाँ पे रुक गया। अब ये वाला जो बटन है ना, यहाँ से आप स्टेप स्टेप करके चल सकते हो और जिस भी वेरिएबल के ऊपर होवर करोगे उसकी वैल्यू भी हमें पता चल जाएगी। सो मैं जैसे नेक्स्ट गया, ये Recursive फंक्शन है, ये कॉल हुआ, ठीक है। मैं फिर से नेक्स्ट गया, कंसोल के ऊपर चला गया, ठीक है। हाँ बहुत जल्दी बाहर आ गया यार ये तो। अच्छा सॉरी, इसके अंदर अगर मैं Recursive फंक्शन में कॉल करता हूँ ये बेटर रहेगा हमारा, ठीक है। सो मैं यहाँ पे क्या करूँगा ना, अच्छा ये मिडिल पॉइंट के ऊपर आया। सबसे जब फर्स्ट टाइम हमारा डाटा कॉल हुआ मिडिल पॉइंट के ऊपर आया, देखो तो हमारा डाटा कितना है, ये आप एरे देख सकते हो। स्टार्ट कितना है जीरो, एंड कितना है हमारा सिक्स। क्यों सिक्स है, यहाँ पे आप देख सकते हो one two three four five six seven values हैं। और किस कितने से स्टार्ट होता है हमारा एरे, हमेशा जीरो से स्टार्ट होता है। तो जीरो टू सेवन अगर हम लोग कैलकुलेट करेंगे, zeroth position, first position, second position, third position, fourth position, fifth position and six position, छह एलिमेंट बन गए ना जीरो से स्टार्ट होने के बाद में, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा छह आ गया। अब हमने मिडल निकाला। मान लो आप मिडल की यहाँ पे वैल्यू सर्च कर चेक करने की कोशिश करते हो, मिडल कितना है, मिडल आपको यहाँ पे शायद अनडिफाइंड दिखेगा। मिडल अगर कुछ भी वैल्यू चेक करें तो आपको नेक्स्ट लाइन पे जाना पड़ेगा पहले, और उसके बाद मिडल की वैल्यू बताएगा। मिडल की वैल्यू आई आपकी तीन। क्यों? क्योंकि स्टार्ट जीरो प्लस सिक्स छः डिवाइड बाय दो कितना आ गया तीन। ओके, तीन इसके अंदर कौन सी वैल्यू है थर्टी फोर। ये हमारा मिडिल पॉइंट बन गया। अगर आपको यहाँ पे चेक करना है तो आप इस तरीके से इस पर सिलेक्ट करो और चेक करो कितना है हमारा मिडिल पॉइंट थर्टी फोर। हमें सर्च क्या करना है सेवेंटी, फाइंड करा क्या है यहाँ पे सत्तर, तो ये तो मैच हो नहीं रहा। अब जैसे ही मैं यहाँ पे नेक्स्ट करूंगा ये एल्स इफ कंडीशन के अंदर चला गया। एल्स इफ के अंदर हमने देखा कि हमारा मिडल कितना है, यहाँ पे मैंने चेक करा मिडल, मिडल है हमारा थर्टी फोर। हमें पता है कि हमारा ये थर्ड वाला पोजीशन है वो मिडल है, ठीक है। ये हमारा कितना है थर्टी फोर। जो हमें फाइंड करना है ये कितना है, ये है हमारा, अगर मैं इसको ऊपर करता हूँ सत्तर, तो ये बड़ा है ये छोटा है, एग्जैक्ट कंडीशन मैच होगी तो इस कंडीशन में जाएगा, ये बिल्कुल जाएगा। जैसे ही इसके अंदर गया, ठीक है, अब इसने क्या करा, देखो डाटा कितना है हमारा वही है पूरा का पूरा थ्री प्लस वन। अगर मैं यहाँ पे इस, इन दोनों के ऊपर करता हूँ तो ये इसने फोर दिखा दिया, कहता भैया फोर, फोर से आगे सर्च करो। इसने बोला थर्टी, देखो यहाँ तक तो सर्च करना ही नहीं है, मिडल तक तो, मिडल पे तो हमने मैच कर लिया यहाँ तक तो, और इससे वैल्यू बड़ी है ये हमने यहाँ पे कंपेयर कर लिया, तो आगे इन तीन एलिमेंट में सर्च करना है अब हमें, ठीक है। तो अब इसके अंदर क्या कह दिया, जो स्टार्टिंग पोजीशन होगी ना हमारी फोर हो गई, कि भैया एरे के फोर्थ पोजीशन से आगे स्टार्ट करना सर्च करो, पीछे वैल्यू है नहीं हमारी। ओके, एंड एंड हमारा सेम है, इसके अंदर ये कितना था, छह था, ठीक है, बिल्कुल सही है। अब हम लोग फिर से इसको चेक करते हैं, जैसे यहाँ पे फिर से गया और अब मैं एक बार और आगे चला जाता हूँ। अब मिडल मेरा कितना आया, अब मेरा मिडल आया पांच। पांच कैसे आया, स्टार्ट वैल्यू कितनी थी मेरी चार, क्योंकि हमने यहाँ पे कितनी डाली, चार डाली ना, चार, और एंड कितनी थी यहाँ पे छह, छह और चार दस डिवाइड बाई टू कितनी हुआ, पांच मिल गया, ठीक है, यहाँ पे पांच मिल गया। अब मेरी पांच पोजीशन के ऊपर वैल्यू क्या है, अगर मैं यहाँ पे चेक करता हूँ सत्तर, बिल्कुल मिल गई इसको सत्तर। और फाइंड हमें क्या करना है, यहाँ पे अगर आओगे तो फाइंड क्या करना है हमें सत्तर, परफेक्ट। तो अब इसने क्या करा, यहाँ से रिटर्न कर देगा इसकी वैल्यू को, मैच हो गई, वैल्यू को पोजीशन के अंदर डालेगा और इसको रिटर्न कर देगा। अब मैं इसको यहाँ से छोड़ के डायरेक्टली आगे जाता हूँ, इसको बढ़ाता हूँ। जैसे इसको बढ़ाऊंगा इसने यहाँ पे हमें कंसोल में दे दिया यहाँ पे पाँच, ठीक है। एक और तरीका देख लेते हैं, अगर मान लो हमें बिल्कुल लास्ट वैल्यू सर्च करनी होती, थोड़ा और समझते हैं इसको, लास्ट वैल्यू सर्च करनी होती हमें तो क्या करना होता, वापस से यहीं पे आते हैं यहाँ से, और मिडल वैल्यू के ऊपर मैं फिर से इस तरीके से ब्रेक पॉइंट लगाता हूँ। सबसे पहले आता हूँ, सबसे पहला पहले हमारा मिडल पॉइंट कितना आएगा, यहाँ पे आप देख सकते हो मिडल पॉइंट आया हमारा थ्री। क्या थ्री मैच करेगा हमारे जो हमें फाइंड करना है? बिल्कुल नहीं करेगा, क्योंकि हमारा मिडल पॉइंट कितना है यहाँ पे थर्टी फोर, और फाइंड हमें क्या करना है एट्टी नाइन, ठीक है, ये नहीं पहुंचा। अब क्या ये नेक्स्ट वाली पोजीशन के ऊपर जाएगा, यहाँ पे जाएगा, बिल्कुल। ये हमारा कितना है एट्टी नाइन और ये कितना है हमारा थर्टी फोर, ठीक है। ये कहता है भैया आगे चलो, जैसे इस लाइन के अंदर गए इसने यहाँ पे समझा दिया, कहता भाई देखो जो फाइंड है ना ये थर्टी फोर से बड़ा है, तो थर्टी फोर से आगे वाली वैल्यू सर्च करो, पीछे वाली वैल्यूज में नहीं मिलेगा ये, ठीक है। इसने क्या करा यहाँ पे इसकी वैल्यू बना दी फोर प्लस एक कर दिया, क्योंकि मिड से आगे सर्च करना है ना, मिड से आगे तो प्लस एक पॉइंट करना ही पड़ेगा। एंड एंड हमारा कितना है यहाँ पे सिक्स, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे फिर से पहुंचा, फिर से पहुंचने के बाद इस हमारी मिडल की वैल्यू कितनी आ गई हमारी, वही पांच आ गई। स्टार्ट पॉइंट हमारा कितना था चार प्लस एंड पॉइंट छः डिवाइड बाई टू, ठीक है। अब अगर देखा जाए यहाँ पे मिडल पॉइंट के अंदर यहाँ पे कितना आया सत्तर, बट हमें फाइंड क्या करना है, अगर मैं फिर से फाइंड देख लूँ एट्टी नाइन, तो ये वाली कंडीशन फिर भी मैच नहीं हुई। जब कंडीशन मैच नहीं हुई तो अब किसके अंदर जाएगा, इसके अंदर जाएगा। फिर ये कह रहा है भैया फाइंड तो अभी भी बड़ा है, क्योंकि पहले सत्तर था ढूंढा था हमने वो तो मैच हो गया था, बट एट्टी नाइन तो अभी भी बड़ा है सत्तर से यहाँ से, ठीक है। तो अब इसने कह रहा ठीक है भैया, कहता मिड से एक पॉइंट आगे सर्च करना स्टार्ट करो। जैसे ही इस लाइन के ऊपर पहुंचा, मिड कितना आ गया यहाँ पे इस बारी हमारा मिड आ गया हमारा यहाँ पे छह, और एंड पॉइंट हमारा कितना है यहाँ पे छः, बिल्कुल सही है। अब हम लोग लास्ट में आगे जाके मिड को सर्च करते हैं। यहाँ पे मिड कितना आ गया हमारा, छः आ गया। क्यों? स्टार्ट कितना छः, एंड कितना छः, divide by two two six. Six position कौन सी है हमारी, एट्टी नाइन। तो मिडिल पॉइंट हमारा कितना बन गया यहाँ पे, जैसा हमने अभी निकाला है छह बन गया यहाँ पे। और फाइंड कितना करना है, एट्टी नाइन। तो जैसे एट्टी नाइन के ऊपर हम लोग पहुंचे, पोजीशन मैच हो गई, और अब ये क्या कर देगा, इसको रिटर्न कर देगा। और जब हम लोग कंसोल में चेक करेंगे तो सिक्स पोजीशन के ऊपर हमें मिल गया। एक थोड़ा लास्ट भी देख लेते हैं। अब मान लो इसको 15 सर्च करना है, यहाँ पे मैं 15 करके देख लेता हूँ। अब इस केस में क्या होने वाला है ये भी तुम्हें देखना चाहिए ना। अपर देख लिए, लोअर कौन देखेगा, यहाँ पे आता हूँ। लोअर में देखो भैया, सबसे पहले मिडल हमारा वही 34 आएगा स्टार्टिंग के अंदर, ये तो हमारा कॉमन है, ठीक है। यहाँ पे अब ये कहता है भैया मिडल पॉइंट तो मैच, मिडल पॉइंट हमारा कितना है यहाँ पे 34। फाइंड क्या करना है हमें, फाइंड करना है हमें 15, नहीं मैच हुआ, ओके। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग जाते हैं नेक्स्ट के ऊपर। नेक्स्ट में क्या इसमें मैच करेगा, नहीं करेगा। क्यों? मिडल पॉइंट हमारा कितना है, मिडल पॉइंट है हमारा 34, 34, और फाइंड क्या करना है हमें, यहाँ पे वापस आते हैं, फाइंड करना है 15, ये भी मैच नहीं हुआ। अब जाएगा ये लास्ट वाले के अंदर, यहाँ पे पहुंच गया, यहाँ पे डाटा पूरा चला गया। स्टार्ट पॉइंट कितना चला गया हमारा, स्टार्ट पॉइंट। अब ऐसा क्यों हुआ, देखो इसने बोला भाई देख जो हमारा मिडल पॉइंट है ना यहाँ पे बड़ा तो है नहीं ना, इसके इक्वल तो छोटा ही है हमारा, तो अब हमें 34 के इधर सर्च नहीं करना है, हमें इधर सर्च करना है। जब इधर सर्च करना है, स्टार्ट पॉइंट हमारा कितना जाएगा, जीरो। मिड पॉइंट, इससे तो हमें पीछे पीछे सर्च करना है ना, बिकॉज इसके आगे तो है ही नहीं वैल्यू वो। तो हमने क्या कर दिया, मिड माइनस वन, पहले मिड कितना था हमारा तीन, यहां भी तीन है, मिड माइनस वन कितना हो गया दो, ठीक है। अभी इधर सर्च करेगा, अब मैं वापस जाता हूं इधर, ठीक है। अब देखो अगर मिड मेरा कितना है यहाँ पे, स्टार्ट पॉइंट कितना है हमारा जीरो, एंड पॉइंट कितना है मेरा यहाँ पे दो, और दो के दो से डिवाइड करूंगा तो कितना आना चाहिए यहाँ पे एक, तो ये जीरोथ पोजीशन एक पोजीशन के ऊपर। अब अगर मैं देखता हूं तो मिड मेरा, मिड डाटा के अंदर मिड वैल्यू कितनी है पंद्रह, और फाइंड क्या करना है मुझे यहाँ पे पंद्रह, मैच हो गया। और जैसे मैं इसको यहाँ पे आगे लेके जाऊंगा ये मुझे बता दिया कि यह फर्स्ट पोजीशन के ऊपर है। अगर मुझे टेन सर्च करना होता तो मुझे जीरोथ पोजीशन के ऊपर बताता, राइट। तो इस तरीके से हम लोग बाइनरी Recursive approach यूज कर सकते हैं। वीडियो थोड़ी लेंथी बन गई बट ये जरूरी था। अनाउंसमेंट क्या थी मैं आपको बता देता हूँ। संडे से ही या फिर हो सकता है सैटरडे से ही आपको रिएक्ट राउटर सिक्स के ट्यूटोरियल्स मिलेंगे इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर। सुबह साढ़े ग्यारह बजे एक डेली वीडियो पब्लिश होगी। अब ये मत सोचना कि इससे हमारी जो ये data structure की वीडियो है ये यहाँ पर होगी, यहाँ पे वीडियोस नहीं आएंगी। Data structure की वीडियोस आएंगी हमारी, रेगुलर आएंगी, क्योंकि जो प्लेलिस्ट है ना रिएक्ट राउटर सिक्स की मैं पहले बना चुका हूँ। जब मैं हिंदी वाली सीरीज बनाता हूँ साथ के साथ मैं इंग्लिश वाली भी बना देता हूँ, बट ताकि व्यूज कम ना आए, बिकॉज सेम अगर हिंदी वाले भी देख चुके होंगे इंग्लिश वाले तो देखेंगे ना उसी टाइम पे, तो मैं हिंदी के दो तीन महीने बाद इंग्लिश वाली वीडियोस को रिलीज करता हूँ। तो इसीलिए हिंदी वाली प्लेलिस्ट पहले आ चुकी है, React Router six tutorial in Hindi पहले आ चुकी है। अब रिएक्ट राउटर सिक्स ट्यूटोरियल इंग्लिश वाली सीरीज मंडे से आएगी मॉर्निंग में ग्यारह बजे, ग्यारह बारह वीडियोज हैं उसकी, वो आपको रेगुलर मिलेंगी। और उसके बाद में एक एंगुलर का ई कॉमर्स का प्रोजेक्ट मिलेगा जिसके अंदर हम लोग उसका डैशबोर्ड भी बनाएंगे, जहां से आप लोग प्रोडक्ट हैं वो ऐड कर पाओगे। जैसे आपको मोबाइल ऐड करना है, लैपटॉप ऐड करना है, शूज़, कुछ भी ऐड करना है वो कर सकते हो आप लोग, और फ्रंट एंड के ऊपर आप उनको परचेज कर सकते हो, राइट। सो वो भी एक काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट आने वाला है, मेरे हिसाब से उसके अंदर तीस वीडियो के आसपास आनी चाहिए, और बाद में उसको कंबाइंड प्रोजेक्ट भी बनाएंगे तो वो सात आठ घंटे का प्रोजेक्ट बनना चाहिए, right. So thank you so much for watching this video and please channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, and I really need your support. Please हो सके तो चैनल को एंड वीडियोस को शेयर करो ताकि और लोगों तक पहुंचे। मैं देख रहा हूँ कि ना अब व्यूज़ धीरे धीरे कम आ रहे हैं, पहले तो data structure वाली वीडियोस के ऊपर व्यूज़ अच्छे आते थे, बट अब इसके ऊपर वीडियोस कम आ रहे हैं, व्यूज़ कम आ रहे हैं, तो मुझे लगता है कि अब इंटरेस्ट कम होता जा रहा है, बिकॉज काफ़ी लोगों को ठीक है यार इतना सारा data structure पढ़ लिया बहुत है, आगे नहीं पढ़ना हमें, ऐसा लोग सोचने लग जाते हैं। बट अगर आप नहीं, आप लोगों ने बोला था कि data structure की सीरीज स्टार्ट करोगे, अगर आप लोग वीडियोस नहीं देखोगे, ना ही लाइक करोगे, ना ही कमेंट करोगे, तो फिर मज़े वाली बात नहीं है और फिर मुझे भी इतना मोटिवेशन नहीं मिलेगा। So guys thank you so much for watching this video.